इतनी सारी चीज़े हैं जो हम लोग सुनते हैं, जो हम लोग करते हैं, लेकिन करते वक्त उससे डरते भी हैं और आज तक हमने उसका रीजन ना समझने की कोशिश की है, ना किसी से पूछा है Like काली बिल्ली ने अगर रास्ता काट लिया दा रहे, वहां से मच जाओ यार लेकिन आज ये समझने की कोशिश करेंगे कि ये सूपर स्टिशन की पीछे क्या लॉचिक है मेरे साथ इस हमें मुंबई-based साइको थेरपिस्ट हाओ वी, हाओ वी, वेरी गुड मॉर्निंग ये बहुत इंपोर्टन टॉपिक है, इसके चर्चा करना बहुत जरूरी है, is what I feel And that's exactly what we are gonna do today ये अंद विश्वास हमारे कल्चर में आया कहां से और अंद विश्वास से इतना जादा जो लोग डरते हैं उस डर को कैसे कम करें, ये सब जानेंगे इश्क 104.8 FM पर थोड़ी ही देर में होई के साथ अभी के लिए वाला गाना चला रहा हूँ, आपके लिए इस लिए इस अंद विश्वास को हमने इतना नॉर्मलाइज कर दिया है ये आज जानने की कोशिश्वास से लेकर जो डर है, उसको कैसे कम किया जाए, ये भी जानेंगे इश्क 104.8 FM पर मेरे साथ है मुंबई-based psychotherapist हओवी, हओवी, तो ये कल्चर में आया कहां से, ये सबसे पहले जानना जाहेंगे आक्चली हमारे कल्चर में, हमारे tradition में माना जाता है कि वहां से शुरू हुआ था, हमारे पूरवजों ने अक्चली ये culture या एक ट्रडेशन शुरू किया था but actually it takes start out with some common sense reason आप नीम्बू मिर्ची को ले लीजे जो हम गाडियों पे लगाते हैं या शनीवार को माना जाता है कि नीम्बू मिर्ची नजर के लिए बहुत जरूरी है but actually नीम्बू मिर्ची घर के बाहर टांगा जाता था because it drives away insects, इसके insecticidal properties है similarly आप देखेंगे कि women को कहा जाता है कि मंदिरों में मत आईए during their menstrual cycle ये भी रिवाज एक common sense या एक concern से शुरू हुआ था because पुराने जमाने में मंदिर घर के बहुत दूर हुआ करता था so that women are saved that discomfort of traveling during their menstrual cycle इसलिए ये रिवाज शुरू हुआ पर आज ये एक superstition का रूप ले लेता है तो ये superstitions होते क्यों है और हम इने क्यों खतम नहीं कर सकते है एक तो ये कही ना कहीं power and control से जुड़ा हुआ होता है you know certain factions of society उनको वो power and control और उन पर मिल जाता है so ये superstitious beliefs को वो propagate करते है दूसरा हम अगर हमारे individual level पर देखे तो हम भी कई सारे superstitious acts perform करते हैं ताकि हम external events पर control पा सके external events like exam या job interview जो actually हमारे control की बाहर है तो हमें लगता है धही शकर खाने से या फिर किसी मंदर में जाकर नारियल फोड़ने से हम उस particular event पर control पालेंगे और कही ना कहीं अगर हमने ये superstitious acts किया नहीं और उस दिन result अच्छा आया नहीं तो हम इन दो चीजों को भी जोड़ देते हैं और फिर हम इस belief को और ज्यादा reinforce करते हैं कि हम superstitious acts नहीं करेंगे तो हमारे life में problems आएंगे आपने निम्बू मिर्च का example दिया मैं पढ़ रहा था कि मिर्च तो हमारे culture में था ही नहीं ये तो Portuguese लाए थे 16th century में अगर निम्बू की बात करें तो किसी को नहीं पता कि निम्बू कहां से आया कुछ लोग कहते है आसाम से आया कुछ लोग कहते है बर्मा से आया उस लोग कहते हैं चाइना से आया तो मलदा अच्चुली में अगर चाइना से आया अगर हमें पता चल जाया आज के दिन तो फिर क्या लगाएंगे लोग निम्बू मिर्च ये तो सुचने वाली बात है लेकिन हवो भी आप से ये जानना चाहेंगे कि ये जो सूपर स्टिशन को लेकर जो डर है इसको कैसे कम किया जाए इश्क 104.8 FM पर थोड़ी ही देर में आप से फिर जुडएंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे अभी के लिए वाला गाना चला रहा हूँ आपके लिए इश्लगा जब वो स्टार्ट हुआ था तब वो सूपरस्टेशन नहीं था था अंद्विश्वास नहीं था तब वो एक्चुली एक लॉजीकल चीज हुआ करती थी लेकिन धीरे धीरे विथ टाइम वो अंद्विश्वास बंता गया Like for example, बहुत सारे ऐसे लोग हैं, जो holy places में जाते हैं, आपने भी experience किया होगा, जहां पर यह कहा जाता है कि इस pond में, इस नदी में आप सिख्का फेको तो आपको good luck मिलेगा Actually, कोई good luck का, कोई science या logic नहीं है, यह reason जो है, जो logic है इसके बीचे वो यह है कि उस time पे जब यह practice शुरू हुआ था, तब सिख्के copper के हुआ करते थे And copper को अगर आप पानी में add करेंगे, तो उसे obviously आपको benefits जादा मिलेंगे and उसी नदी से पूरा गाउं भी पानी लेता था तो एक तरह से बोला गया कि देखो, अगर आप आई गया या मंदिर तक तो गाउं का भी थोड़ा भला कर जाओ And इस तरह वो धीरे धीरे आज के टाइम में मुझे पता ही निया कि सिख्के कौन से metal के बने है For sure वो copper से नहीं बने है, अगर copper से बने होते तो आज के टाइम मेरी मम्मी फ्रिज में सिर्फ पानी नहीं, फ्रिज में पानी और सिख्के भरवारी होती तो वो तो है नहीं, लेकिन हाओ भी, आज आपसे ही जानना चाहते हैं कि यह जो superstitions हैं, यह अंध विश्वास हैं, यह कहां तक ठीक है और कहां यह थोड़ा सा dangerous हो जाता है और इस से अगर थोड़ा सा कम डरना हो तो क्या कर सकते हैं? So Rohit, I think as long as a superstition एक innocent level तक रहता है, तब तक it's okay जैसे हम कुछ लोगों को देखते हैं, जो एक ही टी-शिट पहन कर हर cricket match देखेंगे या फिर एक ही पहन से हर exam लिखेंगे तो कहीं वो हमें comfort करते हैं, हमारा performance elevate करते हैं But sometimes superstition एक obsessive-compulsive रूप ले लेता है and that is when it can become a mental health issue Take for example the person who वही pen के साथ exam लिखना जाता है मगर उस pen को obtain करने के लिए वो कई सारे km ट्रावल करेगा उसका सारा समय बरबात करतेगा उस pen को पाने के लिए rather than spending that time in studying तो जब ये एक extreme level तक चला जाता है तब superstition has started interfering with your life और तब हमें शायद उस behavior को एक mental health problem की तरह देखना चाहिए because अगर उस superstition follow नहीं करते हैं तो वहने panic आता है they are sleepless, restless not only that वह औरों को भी force करते हैं उस ritual में या superstition में participate करने उनके साथ so definitely seeking out mental health help is required अगर ये इस proportion तब पहुँच गया है also lastly में कहना चाहूंगी कि superstitions don't guarantee an outcome ये सिर्फ हमें एक temporary crutch की तरह सहारा देते हैं हमें actually हमारे अपनी उपर या we should start relying on our own self our abilities, हमारे खुद के अंदर के resources, हमारे skills पर we should believe in ourself जब हमारा self-belief उतना strong नहीं रहता है तभी हम ये external चीजों पर rely करते हैं हमें support देने के लिए so I think the antidote to superstition is learning to be very confident in your own abilities like in ishk.fm we are very confident कि ish लगाओ, stress बूल जाओ thank you so much हाओवी हाओवी is a Mumbai-based psychotherapist जो रोज, Monday to Friday, 8 बजे यहां हमारे साथ जुड़ती हैं to talk about mental health तो अगर आपको ऐसी बाते अच्छी लगती हैं तो do let us know instagram है, बहुत बढ़िया चीज़ है जो आप हर दिन करते हैं तो rohit.v-a-r-g-h-e-s-e that's rohit.vergis that's a very difficult insta handle for you you can handle an easier insta handle that's howovi का insta handle h-v-o-v-i अभी के लिए मैं आपके लिए start कर रहा हूँ गानों का spy यानि की 20 minutes of handpick songs right here on ishk104.8 आता हूँ में तो डिदेर में enjoy